नमस्ते दोस्तों, आप सभी को मेरे चैनल पर स्वागत करते हैं। दोस्तों, आज मैं आपको Microsoft Word में कैसे लेटर हेड बनाते हैं उसका पूरा प्रोसेस step by step दिखाऊंगा। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पे देखिए मैंने लेटर हेड का ऑलरेडी एक फॉर्मेट डिज़ाइन करके रखा है। ऐसा ही एक लेटर हेड मैं आपको Microsoft Word में डिज़ाइन करके दिखाऊंगा। तो दोस्तों, लेटर हेड को डिज़ाइन करने के लिए सबसे पहले MS Word को ओपन करना होगा। फिर मैं सबसे पहले पेज का जो मार्जिन है इसको चेंज कर लूँगा। इसके लिए मैं जाऊँगा पेज लेआउट टैब और यहाँ पे देखिए मार्जिन नाम का एक ऑप्शन है, जहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ से मैं नैरो को चूज़ कर लूँगा। तो इससे क्या होगा, चारों ओर से मार्जिन का जो साइज़ है वो कम हो जाएगा। फिर मैं यहाँ पे एकदम ऊपर की ओर यहाँ पे मैं एक शेप इंसर्ट करूँगा। इसके लिए मैं जाऊँगा इंसर्ट टैब और इंसर्ट टैब से मैं क्लिक करूँगा शेप पे। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे बहुत सारे शेप देखने को मिलेंगे। तो मैं यहाँ से ये वाला शेप को यहाँ पे चूज़ करूँगा और इस शेप को मैं एकदम ऊपर की तरफ यहाँ पे ड्रॉ कर दूँगा। ये हो गया। अब मैं चला जाऊँगा फॉर्मेट टैब में और यहाँ से मैं शेप का एक कलर को चूज़ कर लूँगा। तो मैं यहाँ पे ये वाला कलर को चूज़ करता हूँ, तो ये काफ़ी अच्छा लगेगा। फिर मैं इस शेप में टेक्स्ट ऐड करूँगा। इसके लिए इसके ऊपर राइट क्लिक करना होगा और यहाँ से ऐड टेक्स्ट में जाके आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद मैं चला जाऊँगा होम टैब में। होम टैब से अच्छा सा एक फ़ॉन्ट स्टाइल यहाँ पे चूज़ करूँगा। ये फॉन्ट बॉक्स है, यहाँ से कोई भी फॉन्ट स्टाइल आप चूज़ कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे ये वाला फॉन्ट स्टाइल को अप्लाई करूँगा, ये वाला। फिर मैं इसका साइज़ जो है इसको थोड़ा इंक्रीज़ कर लूँगा और कलर को चूज़ कर दूँगा, टेक्स्ट कलर को। यहाँ से मैं वाइट कलर को चूज़ कर दूंगा। उसके बाद अलाइनमेंट को सेंटर कर दूंगा। सेंटर करने के बाद यहाँ पे मैं अपने लेटर हेड का हेडर टाइप करूँगा। उसके बाद नीचे आके मैं एड्रेस टाइप करूँगा, एंटर करूँगा। एंटर करने के बाद मैं फिर से जाऊँगा होम टैब और वहाँ से मैं साइज़ को थोड़ा कम कर लूँगा और फॉन्ट को यहाँ से चेंज कर दूँगा। फिर मैं यहाँ पे एड्रेस को ऐड करूँगा। दोस्तों, आप यहाँ पे देख सकते हो मेरा एड्रेस का थोड़ा सा पार्ट नीचे चला गया है। अब मैं इन सारे टेक्स्ट को सिलेक्ट करूँगा। सिलेक्ट करने के बाद इनमें जो लाइन स्पेसिंग है इसको मैं थोड़ा पेज लेआउट टैब से और यहाँ पे देखिए आफ्टर स्पेसिंग को मैं यहाँ पे थोड़ा कम करूँगा तो ये ऑटोमेटिकली सेट हो जाएगा। फिर मैं नीचे यहाँ पे कर्सर को सेट करके मैं चला जाऊँगा होम टैब। होम टैब में जाने के बाद एक अच्छा सा फॉन्ट स्टाइल यहाँ पे चूज़ करेंगे। यहाँ से कोई भी फॉन्ट स्टाइल आप ले सकते हो। मैं यहाँ पे ये वाला स्टाइल अप्लाई करूँगा। इसके बाद फॉन्ट साइज़ को भी यहाँ से मैं इंक्रीज़ कर दूंगा, थोड़ा सा इंक्रीज़ करेंगे। इसके बाद यहाँ पे लिखेंगे रेफरेंस नंबर, थोड़ा सा स्पेस छोड़ेंगे यहाँ पे। उसके बाद यहाँ पे लिखेंगे डेट और इसमें भी थोड़ा सा स्पेस छोड़ेंगे।
अब इन दोनों को अपने हिसाब से, अपने पेज के हिसाब से इसको सेट कर लेना है, ठीक है। अब मैं लेटर हेड के एकदम नीचे चलाऊंगा और यहाँ पे मैं एक शेप इंसर्ट करूँगा। इसके लिए मैं जाऊँगा इंसर्ट टैब और इंसर्ट टैब से शेप में क्लिक करना है और यहाँ से मैं रेक्टेंगल शेप को चूज़ करूँगा और नीचे यहाँ पे मैं ड्रॉ कर दूँगा। इसके बाद मैं जाऊँगा फॉर्मेट टैब में। फॉर्मेट टैब में जाने के बाद शेप स्टाइल ऑप्शन से मैं ये वाला कलर को यहाँ पे अप्लाई कर दूँगा। फिर मैं शेप के ऊपर जाके एक बार राइट क्लिक करूँगा। राइट क्लिक करने के बाद मैं ऐड टेक्स्ट में जाके क्लिक करूँगा। क्लिक करने के बाद मैं जाऊँगा होम टैब। होम टैब से कोई अच्छा सा फॉन्ट स्टाइल यहाँ पे चूज़ कर लेंगे। यहाँ से मैं ये वाला फॉन्ट स्टाइल को अप्लाई कर दूंगा और फॉन्ट कलर को वाइट अप्लाई कर दूंगा। इसके बाद मैं यहाँ पे एक सिंबल को ऐड करूँगा। इसके लिए मैं जाऊँगा इंसर्ट टैब में। इंसर्ट टैब में जाने के बाद यहाँ पे देखिए सिंबल नाम का एक ऑप्शन आपको मिलेगा, जहाँ पे क्लिक करने के बाद मैं जाऊँगा मोर सिंबल्स में और यहाँ से मैं टेलीफोन का एक सिंबल यहाँ पे ऐड करूँगा। तो यहाँ पे मैं नीचे आऊँगा और यहाँ पे देखिए, ये देखिए टेलीफोन का सिंबल। जस्ट इसको एक बार सिलेक्ट करेंगे और एक बार इंसर्ट में आके क्लिक करेंगे। क्लिक करने के साथ ही वो सिंबल ऐड हो जाएगा। फिर मैं इस विंडो को क्लोज करके यहाँ पे फ़ोन नंबर को टाइप करूँगा। इसके बाद मैं ईमेल के लिए और एक सिंबल यूज़ करूँगा। इसके लिए मैं जाऊँगा सिंबल में और यहाँ से मोर सिंबल्स में जाके क्लिक करूँगा और यहाँ से ई एक सिंबल है जो मैं यहाँ पे इंसर्ट करूँगा। ये देखिए, ये वाला सिंबल मैं यहाँ पे इंसर्ट करूँगा। जस्ट एक बार इंसर्ट में क्लिक करेंगे तो ये देखिए इंसर्ट हो गया है और यहाँ पे मैं अपना ईमेल आईडी टाइप करूँगा लेटर हेड का। अब इन दोनों को पेज के हिसाब से दोनों साइड में एडजस्ट कर देंगे। अब इन दोनों को सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद होम टैब से इनका साइज़ को थोड़ा इंक्रीज़ कर देंगे। तो ईमेल आईडी यहाँ पे मेरा थोड़ा नीचे चला गया है, इसको मैं बैक स्पेस दे के ऊपर की तरफ लेके आऊँगा। अब मैं आपको जूम को थोड़ा कम करके दिखाता हूँ मेरा पूरा लेटर हेड को। ये माइनस सिंबल में क्लिक करेंगे तो जूम आउट हो जाएगा। ये देखिए, अब पेज के बीच में मैं एक वाटरमार्क ऐड करूँगा। इसके लिए मुझे जाना होगा पेज लेआउट टैब में। पेज लेआउट टैब से यहाँ पे देखिए वाटरमार्क ऑप्शन है, जहाँ पे क्लिक करना है। इसके बाद कस्टम वाटरमार्क, इसके बाद वाटरमार्क विंडो ओपन हो जाएगा। यहाँ से मैं टेक्स्ट वाटरमार्क में क्लिक करूँगा और यहाँ पे टेक्स्ट बॉक्स में आपको अपना टेक्स्ट लिखना है। मैं यहाँ पे ऑर्गेनाइजेशन का नाम लिखूँगा। उसके बाद फॉन्ट बॉक्स है जहाँ से आप फॉन्ट स्टाइल चूज़ कर सकते हो। मैं यहाँ पे एक फॉन्ट स्टाइल को चूज़ कर दूंगा और यहाँ से आप कलर चूज़ कर सकते हो। मैं यहाँ पे ये वाला कलर को चूज़ करूँगा। इसके बाद जस्ट एक बार अप्लाई में जाके क्लिक करना है। करने के साथ ही देखिए यहाँ पे वाटरमार्क मेरा अप्लाई हो गया है। अगर ज़रूरत हो तो आप वाटरमार्क के साइज़ को भी यहाँ से छोटा कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे साइज़ को थोड़ा छोटा कर दूंगा। जस्ट एक बार अप्लाई करेंगे, ये देखिए मेरा वाटरमार्क जो है वो यहाँ पे थोड़ा छोटा हो गया है। अब मैं वाटरमार्क विंडो को क्लोज कर दूंगा।
दोस्तों, आप यहाँ पे देख सकते हो मेरा जो ऊपर का शेप है वो थोड़ा नीचे आ गया है। जस्ट इसको सिलेक्ट करेंगे और एरो की को यूज़ करके ऊपर की तरफ लेके जाएंगे। दोस्तों, तो ये हो गया मेरा letterhead पूरा डिज़ाइन करना। अब मैं आपको यहाँ से जूम को थोड़ा बढ़ा के दिखाता हूँ। ये देखिए, ये है मेरा टॉप पोर्शन और ये नीचे आके आपको दिखाते हैं, और ये है मेरा letterhead का बटन पोर्शन। तो दोस्तों, यह था सिंपल प्रोसेस जिसको यूज़ करके आप MS Word में इजीली letterhead को बना सकते हो। वीडियो अगर अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिएगा। Thank you for watching the video. Please keep your support.